हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम मल्टीपल कंपनियों को कवर करने वाले हैं, उनसे रिलेटेड क्या क्या अपडेट आ रहा है ये देखने वाले हैं। तो सबसे पहले मार्केट को देख लेते हैं। तो मार्केट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में एक अच्छी खासी कंडीशन में क्लोज हुआ अठारह हज़ार दो सौ दो रुपये पर। मार्केट का प्रीवियस क्लोज था अठारह हज़ार एक सौ सत्रह। मार्केट बहुत अच्छा गैप अप ओपनिंग लेता है अठारह हज़ार दो सौ ग्यारह, हाई लगाता है अठारह हज़ार दो सौ पचपन और उसके साथ ही लो लगाता है इस पॉइंट पे अठारह हज़ार चौंसठ का। ये पॉइंट से जो रिकवरी देखने को मिली, यहाँ पर एक बात तो कंफर्म हो रही है कि मार्केट जब तक अठारह हज़ार के ऊपर है बढ़िया तरीके से कंफर्टेबल में रहने वाला है। उसके साथ ही आप देख सकते हैं कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन में जो डाउ जोन है वो एक अच्छी खासी कंडीशन में क्लोज हुआ है, S and P five hundred भी बहुत अच्छी कंडीशन में क्लोज हुआ है और नेस्डेक भी बहुत अच्छी कंडीशन में क्लोज हुआ है। तो काफ़ी बढ़िया मूवमेंट हमें मार्केट में आगे भी देखने को मिलने वाला है। तो ज़रूर बाजार को भी दोस्तों क्या करके रखिए, मार्केट को भी क्या करके रखिए, अपने रेडार में रखिएगा, ठीक है। बाजार के रिलेटेड आगे जैसा भी अपडेट आता है हम आपको ज़रूर अपडेट करेंगे। तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो चलिए हमारा जो सबसे फर्स्ट कंपनी है उसके ऊपर चलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो सबसे फर्स्ट कंपनी है उसका नाम है Asian paint limited. Asian paint की अगर मैं बात करता हूँ तो करीबन दो सवा दो परसेंट की गिरावट के साथ stock क्लोज हुआ है इकतीस सौ छः रुपये पचासी पैसे पर। प्रीवियस क्लोज था इकतीस सौ इक्यासी रुपये पैंतीस पैसे। stock ओपन होता है इकतीस सौ छियासी रुपये, हाई लगाता है इकतीस सौ अंठानवे रुपये और लो लगाता है तीन हज़ार संतानवे रुपये पैंतालीस पैसे। उसके साथ ही दो लाख अंठानवे हज़ार करोड़ का मार्केट कैप देखने को मिल रहा है। पी ई अर्निंग रेशियो भी बहुत बढ़िया है और डिविडेंड यील्ड भी बहुत बढ़िया है। इसके साथ ही बावन बिग का हाई, बावन बिग का लो भी देख सकते हैं। ओवरऑल का परफॉर्मेंस भी हम देख सकते हैं कि एशियन पेंट का कितना तगड़ा देखने को मिलता है, ठीक है। तो एशियन पेंट के रिलेटेड क्या अपडेट आ रहा है अभी हम देख लेते हैं। तो दोस्तों हम आ चुके हैं फाइनेंशियल एक्सप्रेस के साइट के ऊपर। अब यहाँ पर देखिए क्या अपडेट लिखा है कि जो कंपटीशन है पेंट सेक्टर में वो काफ़ी तगड़ा अब होते जा रहा है, ठीक है। क्योंकि एशियन पेंट अभी लीडर है, उसके नीचे जितनी भी छोटी कंपनियां हैं वो सब मिलकर क्या कर रही है, अभी एशियन पेंट को टक्कर दे रही है, ठीक है, उसको टारगेट कर रही है। और ग्रासिम इंडस्ट्री जो है आदित्य बिरला ग्रुप की कंपनी है, ठीक है, ये भी क्या करने वाली है दोस्तों, पेंट इंडस्ट्री में आने वाली है और बहुत बड़े इन्वेस्टमेंट के साथ आ रही है। पहले उन्होंने बोला था हम पाँच हज़ार करोड़ से आएंगे, लेकिन अब इन्होंने बोला है कि हम दस हज़ार करोड़ से आएंगे। अगर इतना बड़ा पैसा पेंट इंडस्ट्री में लेकर वो आ रहे हैं तो आप सो, सोच सकते हो कि पेंट इंडस्ट्री को कितना बड़ा एक और कॉम्पिटिटर या एक और बहुत बड़ा प्लेयर मिलने वाला है। तो इसके चलते इसके चलते दोस्तों क्या किया है एशियन पेंट ने एशियन पेंट ने कुछ अपडेट दिया है कैपेक्स प्लान को लेकर। करीबन छह हज़ार सात सौ पचास करोड़ रुपए दोस्तों एशियन पेंट भी खर्च करने वाला है अपने कंपनी या अपने पेंट इंडस्ट्री के ऊपर। आने वाले तीन साल में इतना पैसा खर्च करेगा, ठीक है। चौंतीस सौ करोड़ रुपए है जो है वो कैपेसिटी को बढ़ाएगा, मतलब दोस्तों अपना माल बनाने की जो क्षमता है उसको बढ़ाएगा। पच्चीस सौ पचास करोड़ रुपए दोस्तों वो इस सेगमेंट में डालेगा और आठ सौ करोड़ रुपए का जो अमाउंट है दोस्तों वो एक्विजिशन में डालेगा। तो आप देख सकते हैं कि जो एशियन पेंट का ये प्लान हमें देखने को मिल रहा है छह हज़ार सात सौ पचास करोड़ का, ये एशियन पेंट को बहुत ऊपर लेके जाएगा। अब देखिए यहाँ पर एडवांटेज क्या है, दस हज़ार करोड़ रुपए लेके अगर आ रहा है ग्रासिम मार्केट में तो उसको शुरुआत जीरो से नहीं करना पड़ेगी। अगर वो जीरो से शुरुआत करता ना तो एशियन पेंट को कोई दिक्कत नहीं थी। अब देखिए अल्ट्राटेक, अल्ट्राटेक सीमेंट आप लोगों ने देखा होगा, ठीक है, वो किसकी कंपनी है दोस्तों, वो आदित्य बिरला ग्रुप की कंपनी है अल्ट्राटेक सीमेंट, ठीक है। अब अल्ट्राटेक सीमेंट के आपने देखा होगा पूरे देश में कितने सारे डीलर हमें देखने को मिलते हैं, मतलब जमा जमाया हुआ उनके पास एक क्या है दोस्तों, मार्केट है। बस उस मार्केट में दोस्तों क्या करना है, पेंट को डिलीवर करना है और इनको दोस्तों पूरा पका पकाया जो खाना है वो मिल जाएगा। अगर जीरो से शुरुआत होती दोस्तों ग्रासिम की तो उसको काफ़ी समय लगता नाम बनाने में, ठीक है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर तो पहले से ही नाम बना हुआ है, बस यहाँ पर काम करना है। तो इसी चीज़ का टेंशन यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और ये अपडेट हमें कब का देखने को मिल रहा है, ये अपडेट हमें दोस्तों हमें कल का देखने को मिल रहा है। तो ये काफ़ी बढ़िया हमें अपडेट देखने को मिल रहा है एशियन पेंट से रिलेटेड। तो आप देखते हैं एशियन पेंट ये कैपेक्स प्लांट अपना कब तक मार्केट में लॉन्च करता है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट कंपनी को देखते हैं। तो दोस्तों हमारी जो सेकंड कंपनी है उसका नाम है happiest mind technology limited. Happiest mind technology की अगर मैं बात करता हूं तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हल्की सी तेजी के साथ नौ सौ चौहत्तर रुपये बीस पैसे पर क्लोज हुआ था। प्रीवियस क्लोज था नौ सौ तिहत्तर रुपये चालीस पैसे। stock ओपन होता है नौ सौ अठहत्तर रुपये तीस पैसे, हाई लगाता है नौ सौ पचासी रुपये और लो लगाता है नौ सौ इकहत्तर रुपये के आसपास। मतलब एक अच्छा खासा मूवमेंट हमें stock में देखने को मिला। अब आप देख सकते हैं चौदह हज़ार करोड़ की कंपनी है, पी ई अर्निंग रेशियो भी बहुत बढ़िया है, डिविडेंड यील्ड भी बहुत बढ़िया है, साथ में बावन बिक का हाई बावन बिक का लो भी बहुत बढ़िया है और ओवरऑल का परफॉर्मेंस भी आप देख सकते हैं कंपनी का बहुत बढ़िया देखने को मिलता है। कंपनी ने जिस प्रकार से क्यू टू के नंबर दिखाए सभी को मजा आ गए दोस्तों। अब क्यू थ्री के नंबर भी दोस्तों काफ़ी बढ़िया हमें देखने को मिलने वाले हैं इस कंपनी से, ठीक है। अपडेट क्या आ रहा है चलो वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों हम आ चुके हैं बिजनेस स्टैंडर्ड की साइट के ऊपर। यह अपडेट हमें सात नवंबर का देखने को मिल रहा है। यहाँ पर लिखा हुआ है हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी बिकम, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, manage service Partner of service now. Service now करके एक कंपनी है, ठीक है, जहाँ पर दोस्तों हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी को पार्टनर बनाया गया है, ठीक है। वहाँ पर सर्विस प्रोवाइड करने से रिलेटेड, मतलब वहाँ की जो सर्विसेज है वो हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी क्या करेगा, मैनेज भी करेगा और अपनी जो I T service है वो सर्विस now company में प्रोवाइड करेगा। तो ये दोनों कंपनियों के रिलेटेड ये अपडेट तो बहुत बढ़िया है, लेकिन दोस्तों हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी के लिए ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि दोस्तों जो छोटे टेंडर रहते हैं या जो छोटे पार्टनरशिप रहते हैं वहाँ से कंपनी बहुत अच्छा रेवेन्यू जनरेट करती है। तो काफ़ी बढ़िया अपडेट आ रहा है दोस्तों हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी के रिलेटेड। अब चलते हैं और हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी का टेक्निकल पॉइंट जान लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हम आ गए हैं एंजल वन के प्लेटफॉर्म के ऊपर। ये एंजल वन का जो प्लेटफॉर्म है ये अदर प्लेटफॉर्म से हमें काफ़ी बढ़िया देखने को मिलता है, ठीक है। और एंजल वन अभी क्या कर रहा है, बहुत सारी जो सर्विसेज है वो फ्री में भी आप लोगों को प्रोवाइड कर रहा है। तो ज़रूर दोस्तों एंजल वन के प्लेटफॉर्म को यूज़ करिए, आपको भी काफ़ी कंफर्टेबल फील होगा। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके डीमेट अकाउंट भी आप ओपन करा सकते हो, ठीक है। तो देखिए हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कौन सा है, अभी तो एक हज़ार रुपये का है, जहाँ पर काफ़ी दिन हो चुके हैं stock क्या कर रहा है, इसी लेवल पे इसी जोन में अपना जो टाइम स्पेंड है वो कर रहा है। ये देखिए रिजेक्शन कितना टाइम बिताया, ठीक है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए, अब मैंने डेली कैंडल लगा के रखा है, तो कितने दिन यहाँ पर टाइम बिताया। फिर अभी क्या हो गई है, अभी थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आने लगी है stock में। तो प्रॉफिट बुकिंग आते आते stock हो सकता है कि यहाँ तक भी आ जाए, क्योंकि ये सपोर्ट लेवल है इसका, ठीक है। तो ये सपोर्ट लेवल है ना, तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है अगर यहाँ तक आ भी जाता है तो, ठीक है। इससे नीचे नहीं जाएगा, यहाँ से दोस्तों सपोर्ट लेके वो डबल से पुल बैक देगा। उसके साथ ही ये वाला एक इंपॉर्टेंट लेवल है हज़ार रुपये का। अगर ये हज़ार रुपये का लेवल एक बार फिर से ब्रेक करता है हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी, तो काफ़ी बढ़िया हमें कंफर्टेबल जोन में भी stock देखने को मिल सकता है। तो हज़ार रुपये का लेवल नोट करिए और आठ सौ रुपये का एक सपोर्ट लेवल नोट करिए। इस हिसाब से हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी को वॉच करिए, ठीक है। चलिए सेकेंड लास्ट कंपनी को देख लेते हैं। तो दोस्तों लास्ट कंपनी है B L B L S international service limited. काफ़ी बढ़िया कंपनी है, हमें देखने को मिलती है। करीबन सात हज़ार करोड़ के आसपास की ये कंपनी है, ठीक है। इसका ओवरऑल का परफॉर्मेंस अगर मैं आपको दिखाता हूँ तो ये भी काफ़ी बढ़िया हमें देखने को मिलता है, आप देख सकते हैं। साथ में इसका बावन बिक का ही बावन बिक का लो भी चेक कर सकते हो। इस कंपनी ने लास्ट ट्रेडिंग सेशन में, मतलब दोस्तों कल की डेट में, कल की डेट में इवनिंग में क्या किया है, क्यू टू के नंबर शो किए, ठीक है। क्यू टू के नंबर इतने खतरनाक हमें देखने को मिल रहे हैं, ठीक है, एकदम अनएक्सपेक्टेड वाले। और उसके साथ ही कंपनी ने अपने शेयर होल्डर को दोस्तों क्या किया है, वन is to one का बोनस भी दे दिया है अपने शेयर होल्डर को। तो ये काफ़ी बढ़िया अपडेट हमें इस कंपनी के रिलेटेड इनके शेयर होल्डर के लिए देखने को मिल रहा है। तो ज़रूर दोस्तों आप क्या कर सकते हो, इस कंपनी को अपने फोकस में रखकर चल सकते हो। आगे जैसा भी अपडेट आएगा इस कंपनी से रिलेटेड हम ज़रूर आप लोगों को कवर करेंगे। तो फटाफट से अब इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो thank you दोस्तों।